खिलखिलाते हुए चेहरों के साथ चलिए सीखते हैं नए दिन में कुछ नया। देखिए, यह है चिंटू चिड़िया जो सारा दिन बैठी ही रहती है। हम्म खाना भी इसे इसके भाई बहन लाकर देते हैं और यह मज़े से बैठकर खा लेती है, ना घोंसला बनाने में मदद करती है। बैठे बैठे देखो तो कितनी मोटी हो गई है। अब तो उड़ भी नहीं पाती, ना दूसरी चिड़ियों के साथ खेल पाती है। हम्म ना ही इसे नींद आती है अब अच्छे से। चिंटू चिड़िया के परिवार में सभी कोई ना कोई काम करते हैं, जैसे दादा दादी घर यानी घोंसले का ध्यान रखते हैं माता पिता खाना लेकर आते हैं और भाई बहन दाना ढूँढने में माता पिता की मदद करते हैं। क्या आपके घर में भी कोई ऐसा है जो काम तो कर सकता है लेकिन नहीं करता या करती? सचे सचे कौन है वो? हम्म मुझे यहाँ से आवाज़ आ रही है टीना, सानिया, जॉनी और हसरत की कि हमारे घर में सभी कोई ना कोई काम करते हैं। हम्म हम्म जो आप गुनगुना रहे हैं यहाँ भी सुनाई दे रहा है। जी हाँ, यही गा रहे हैं ना आप। रोज रात दादी सहलाती, अच्छी अच्छी कहानी सुनाती। दादाजी रोज सुबह हमें उठाकर कसरत करवाते। मम्मी पेट भर खाना खिलाती, फिर पापा संग काम पर जाती। हम्म बिल्कुल ठीक। उम्र कोई भी हो, सभी कुछ ना कुछ काम करते हैं, कोई ज़्यादा तो कोई कम। बच्चों, आज हम आपकी रिमझिम की किताब से कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है एक बुढ़िया। पहले हम कविता पढ़ेंगे, फिर मिलकर गाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कहीं एक बुढ़िया थी जिसका नाम नहीं था कुछ भी। वह दिन भर खाली रहती थी, काम नहीं था कुछ भी। काम ना होने से उसको आराम नहीं था कुछ भी। दोपहरी दिन रात सवेरे शाम नहीं थी कुछ भी। कहीं एक बुढ़िया थी जिसका नाम नहीं था कुछ भी। वह दिन भर खाली रहती थी, काम नहीं था कुछ भी। काम न होने से उसको आराम नहीं था कुछ भी।
दोपहरी दिन रात सवेरे शाम नहीं थी कुछ भी। कहीं एक बुढ़िया थी जिसका नाम नहीं था कुछ भी। तो मज़ा आया कविता गाकर? जी हाँ, मुझे भी। बिल्कुल ठीक, हर किसी का नाम होता है। तो फिर चलिए कविता वाली बुढ़िया का भी नाम रखते हैं। सोचिए सोचिए, क्या नाम हो सकता है? जी हाँ, नंदा, बिल्कुल ठीक। बिमला, कुछ बच्चे कह रहे हैं निमो और कुछ का कहना है कमला। हम्म, हमने बिना नाम वाली बुढ़िया का नाम तो रख दिया। बिल्कुल, वह दिन भर खाली रहती थी। उसके लिए कुछ काम सुझाओ तो जरा। सोचो और बताओ। बिल्कुल ठीक, वह बच्चों को कहानियां सुना सकती थी। जी हाँ, वह पेड़ पौधों की देखभाल कर सकती थी। वह पुस्तकें पढ़ सकती थी। बिल्कुल सही, वह घर की सफाई कर सकती थी। वह चावल दाल बीन सकती थी। बिल्कुल ठीक, शाबाश। अच्छा बताइए, तुम्हारे घर में सबसे ज्यादा काम कौन करता है? अच्छा जी, कुछ बच्चे कह रहे हैं मम्मी, कुछ कह रहे हैं पापा। तो ये भी बताइए, तुम्हारे घर में सबसे ज्यादा आराम कौन करता है? हम्म, आवाज आ रही है मुझे, कुछ बच्चे कह रहे हैं उनके नन्हे भाई बहन। हम्म, नन्हे बच्चे ज्यादा आराम करते हैं, बिल्कुल ठीक। जी हाँ, काम करते हैं वही तो आगे बढ़ते हैं, तभी तो बड़े बुजुर्ग कहते हैं क्या, जरा सुनिए आप भी। काम करो भाई काम करो, सारे मिलकर काम करो, देश को आगे बढ़ाओ तुम, आलस छोड़ आगे बढ़ो, काम करो भाई काम करो, सारे मिलकर काम करो। तो बच्चों, हंसते रहिए और आराम के साथ साथ काम भी करते रहिए। नमस्कार।